हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में तीन स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे, जिनमें से सबसे पहले जिन दो स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे वो स्मॉल कैप कैटेगरी के स्टॉक है। अराउंड 10 से पंद्रह हजार करोड़ मार्केट कैप की कंपनीज है, जो यहाँ से टेन एक्स होने का पोटेंशियल भी रखती है। उनके पीछे का क्या रीजन है, किस तरीके से वो टेन एक्स हो सकती है, उनके बारे में बात करेंगे। ये कंपनियां यहाँ से 25 से 30% CAGR के अकॉर्डिंग आपको रिटर्न दे सकती है। इसके अलावा जो तीसरी कंपनी है वो कंपैरेटिवली काफी सेफ कंपनी है एंड उसने पास्ट में भी अपने रिटर्न्स के द्वारा खुद को प्रूव किया है एंड आगे भी आने वाले टाइम में वो इसी तरीके से काम कर सकती है, क्योंकि वो काफी एग्रेसिवली कैपेक्स भी कर रही है। तो तीनों ही स्टॉक के बारे में कंप्लीट जानकारी लेंगे, साथ ही साथ टेक्निकल लेवल्स की भी बात करेंगे, किन पर्टिकुलर टेक्निकल लेवल्स पे तीनों ही स्टॉक्स को बाय करने के बारे में विचार किया जा सकता है। सबसे पहले जिस स्टॉक की बात करेंगे वो सोल मैन्युफैक्चरर है केमिकल्स के मामले में। डिफरेंट डिफरेंट केमिकल्स के नाम स्क्रीन पे आपको दिखेंगे, जैसे four two methoxyethane, phenol and NMBC, T two E, O T B N and different different types के और भी अदर मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग करती है। उन केमिकल्स के नाम आपको स्क्रीन पे दिखेंगे। तो ये इंडिया में ओनली मैन्युफैक्चरर है एंड आज से 3-4 साल पहले की बात ये है कि इंडिया इन सभी केमिकल्स को चाइना से इंपोर्ट करती थी, जबकि अभी ये पर्टिकुलर कंपनी चाइना को इन्हीं केमिकल्स को एक्सपोर्ट करती है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके की कंपनी है। सबसे पहले ही मैंने शेयर होल्डिंग पैटर्न को डिस्कस करेंगे, देन कंपनी का नाम देखेंगे एंड उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट फंडामेंटल्स को देखेंगे, फिर टेक्निकल लेवल्स को देखेंगे किन पर्टिकुलर लेवल्स पे बाय करना चाहिए। तो प्रमोटर्स की होल्डिंग देखेंगे दोस्तों 87% की है। जून 2022 में ही इस कंपनी का आईपीओ के थ्रू लिस्टिंग होती है एंड प्रमोटर के पास अभी भी 87% की होल्डिंग है। जैसे कि आपको पता होगा सेबी का रूल है कि अगर कंपनी को लिस्ट हो हुए हुए अगर 3 साल हो जाते हैं तो 3 साल के बाद उनको अपनी जो होल्डिंग है वो 75% से कम रखनी होती है। तो प्रमोटर ने पहले 3 साल के लिए अपनी होल्डिंग भी देख सकते हैं मैक्सिमम साइड पे रखी है। 3 साल बाद जो ये होल्डिंग है ये तब भी मुझे लगता है मैक्सिमम साइड पे रखेंगे, 75% तक की होल्डिंग आपको प्रमोटर्स के पास देखने को मिलेगी। एफआईआई के पास 1.56% की होल्डिंग है, डीआईआई के पास भी आप देख सकते हैं 8.35% की होल्डिंग है। पब्लिक के पास ओनली 3% की होल्डिंग है, रिमेनिंग 97% की होल्डिंग आपको प्रमोटर, एफआईआई एंड डीआईआई जैसे स्ट्रॉन्ग हैंड के पास देखने को मिलेगी। स्टॉक का नाम है Aether Industries and last one year में, लास्ट वन ईयर अभी तक एक साल हुआ नहीं है लिस्ट हुए, तीन, तीन जून 2022 को ये कंपनी लिस्ट होती है। वहां से करंट लेवल तक को देखा जाए तो 14% के रिटर्न इस स्टॉक ने बना के दिए हैं, जबकि अपने मैक्सिमम हाई जो कि अराउंड अक्टूबर 2022 में दिखाया था वहां से ये कंपनी 15% के करेक्शन पे भी करंटली अवेलेबल है। इस पर्टिकुलर लेवल पे करंटली कंसोलिडेट होती हुई भी नजर आ रही है। मार्केट कैप की बात करें तो 11,000 करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि एक स्मॉल कैप स्पेस से बिलोंग करने वाली कंपनी है।
स्टॉक का पी देखेंगे तो 93 है, पी के अकॉर्डिंग आपको महँगे वैल्यूएशन पे लगेगा, लेकिन ये ऐसे प्रोडक्ट सेगमेंट में स्पेशलिटी केमिकल में काम करती है जो इनके अलावा कोई और मैन्युफैक्चर ही नहीं करता है। तो इस तरीके की जो कंपनी होती है हमेशा अपने price to earning ratio high पे ट्रेड करती हुई आपको मिलेगी। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें तो 30 परसेंट का है, जो कि काफी शानदार है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी 38 परसेंट का है। डेट टू इक्विटी रेशियो 0.03 का है, नेग्लिजिबल डेट है, कंपनी को डेट फ्री भी आप मान सकते हैं। सेल्स ग्रोथ देखेंगे तो 43 परसेंट की है, कंपनी के पास अराउंड 300 करोड़ का कैश भी अवेलेबल है। कंपनी ने रिसेंटली एक ऑर्डर भी विन किया है, आज ही की ये न्यूज है, इसमें आप देख सकते हैं company have executed a long term supply and sales agreement with Otsuka chemical for 50 crore for a year and 500 crore for 10, 10 साल। आने वाले 10 साल के लिए 500 करोड़ का एक जो एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट किया है ऑर्डर, उसके बारे में भी ये न्यूज आप देख सकते हैं। अब अगर इनकी सेल्स के फिगर देखें तो 2019 में 200 करोड़ की सेल्स करी, फिर 300 करोड़ की, फिर 450 करोड़ की, फिर 590 करोड़ की एंड पिछले 12 महीने में 615 करोड़ की सेल्स करी है। पहले के परसेंटेज आप देखेंगे तो काफी ज्यादा परसेंटेज दिखेंगे सेल्स को ग्रो होने के। यहाँ पे 50 परसेंट से ग्रो हो रही है, यहाँ भी अराउंड 49 परसेंट से ग्रो हो रही है, यहाँ भी अराउंड 35 परसेंट की ग्रोथ दिखती है। लेकिन 2022 से पिछले 12 महीने की जो ग्रोथ है वो उतनी शानदार नहीं दिखेगी, ओनली 5 परसेंट की ग्रोथ यहाँ सेल्स में दिखती है। लेकिन इसके पीछे का रीजन ये है कि ये कंपनी एक्सपोर्ट से मेजर रेवेन्यू लेती है, अराउंड 18 कंट्रीज को अपने केमिकल्स को एक्सपोर्ट करती है, जिनमें स्पेन, जर्मनी, यूएसए ये कंट्रीज आती है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन जो है वो कंसिस्टेंट है कि अगर इनकी सेल्स भी डाउन हुई है तब भी इनके जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो भी वहीं दिखते हैं, क्योंकि इनको कॉन्फिडेंस है कि ये अपने प्रोडक्ट को आगे सेल कर सकते हैं। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी लगातार बढ़ता हुआ नजर आएगा। 2019 में 23 करोड़ का नेट प्रॉफिट, 2020 में 40 करोड़ का, देन 71 करोड़ का, देन 109 करोड़ का एंड करंटली पिछले 12 महीने में 120 करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट किया है। तो कंपनी काफी शानदार है। पिछले तीन साल से कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ 43 परसेंट की है एंड पिछले तीन सालों से जो कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ है वो 67 परसेंट की है। जबकि स्टॉक के जो आप रिटर्न देख सकते हैं पिछले आठ महीने में ओनली 14 परसेंट के रिटर्न दिए हैं। तो आगे आने वाले टाइम में स्टॉक काफी अच्छे तरीके से बढ़ता हुआ आपको नजर आ सकता है। अब अगर इसके बाइंग लेवल की बात करें तो आईपीओ वाले दिन की अगर बात करें तो आईपीओ वाले दिन से करंट लेवल की अगर बात करें तो 26 परसेंट की अपसाइड पर ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। बट आईपीओ वाले लेवल से अगर एक टाइम पे देखें तो 48 परसेंट तक अप पे था ये स्टॉक एंड उसी हाई से अराउंड 15 परसेंट के डिस्काउंट पे करंटली अवेलेबल है। अपने 50 डे के मूविंग एवरेज के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। 200 दिन का मूविंग एवरेज अभी तक प्लॉट हुआ नहीं है क्योंकि 200 दिन का मूविंग एवरेज अराउंड एट मंथ्स की एवरेज प्राइस होती है, तो उतना अभी तक स्टॉक को ट्रेड करते हुए समय नहीं हुआ है। लेकिन आप देख रहे हैं कि जो ये पर्टिकुलर रेंज है, इस पर्टिकुलर रेंज में काफी टाइम इस लेवल को रीटेस्ट वगैरह किया है, तो आप इन पर्टिकुलर लेवल्स को ध्यान में रख सकते हैं। काफी अच्छे लेवल है करंट लेवल पे अगर लॉन्ग टर्म के लिए इस पर्टिकुलर स्टॉक को आप बाय करना चाहते हैं तो। लेकिन कभी भी ऐसे स्मॉल कैप स्टॉक को आप वन गो में बाय नहीं करें। स्लो स्लो क्वांटिटी, छोटी छोटी क्वांटिटीज आप जैसे 10 स्टॉक बाय कर लिए, अगेन 10 स्टॉक बाय कर लिए नेक्स्ट मंथ या नेक्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट के बाद, तो इस तरीके की स्ट्रेटेजी के साथ इस पर्टिकुलर स्टॉक को आप ले सकते हैं। एसआईपी वे में बाय करेंगे तो कभी भी आप ऊपर के लेवल पे नहीं फंसोगे, क्योंकि आपने देखा होगा पिछले टाइम पे कि कितने ही अच्छे स्टॉक हो, जैसे डी मार्ट है, डिवीज लैब है, ऐसे स्टॉक भी आपको अपने रिसेंट हाई से 40-40% तक करेक्ट होने को मिले हैं। तो ये तो एक स्मॉल कैप कंपनी है, हो सकता है यहाँ से भी 30% तक और करेक्ट हो जाए। तो एसआईपी वे में बाइंग करना सबसे अच्छी स्ट्रेटजी रहेगी। सेकंड कंपनी की बात करूं तो वो है क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी। ये 4 मार्च 2022 को लिस्ट होती है एंड वहां से लिस्ट होने के बाद अराउंड 27% के करेक्शन के साथ करंटली अवेलेबल है एंड 14,000 करोड़ मार्केट कैप की कंपनी है जो कि स्मॉल कैप स्पेस से बिलोंग करती है। 52 वीक हाई देखेंगे तो अराउंड 2150 के आसपास का है एंड करंटली स्टॉक 1400 के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। स्टॉक का पी करंटली 52 है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 46% का है, डेट टू इक्विटी रेशियो 0.00 का है, यानी कि कंपनी के ऊपर कोई डेट नहीं है। सेल्स ग्रोथ काफी शानदार है 20% की, प्रॉफिट ग्रोथ भी बहुत अच्छी है 32.7% की, यानी कंपनी काफी अच्छे तरीके से ग्रो करती हुई नजर आ रही है। प्राइस टू सेल्स रेशियो देखेंगे तो अराउंड 16 का प्राइस टू सेल्स रेशियो है, जो कि थोड़ा सा महंगा यहाँ पे नजर आता है। अब अगर इसके सेगमेंट की बात करें तो किस सेगमेंट में ये कंपनी काम करती है, तो ये परफॉर्मेंस केमिकल बनाती है जैसे कि M E H Q, B H A and A P। इसके अलावा फार्मास्यूटिकल इंटरमीडिएट्स बनाती है एंड एफ एम सी जी केमिकल्स भी ये कंपनी बनाती है। ये कंपनी मेजरली ग्रीन केमिस्ट्री के पे काम करती है, जिसमें ये फोकस करती है कि जो मॉलिक्यूलर लेवल पे जो पोल्यूशन है उसको ही रिड्यूस किया जाए। तो आगे आने वाले टाइम में भी इसका फ्यूचर काफी ब्राइट लगता है। अगर इसके की कस्टमर की बात करें तो विनती ऑर्गेनिक्स एंड SRF जैसे जो जाने माने स्टॉक्स है, जो कंपनियां हैं, वो इनकी की कस्टमर भी है। अब अगर इनके ईयर ऑन ईयर सेल्स देखें तो काफी शानदार है। पिछले पांच सालों में जो सेल्स है 29% से ग्रो करी है एंड जो प्रॉफिट है पिछले पांच साल में 37% से ग्रो किया है, जबकि स्टॉक अपने रिसेंट हाई से काफी अच्छे शानदार तरीके से करेक्ट होता हुआ नजर आ रहा है। तो करंट लेवल पे इस स्टॉक में भी बाइंग बनती है। क्वार्टर रिजल्ट को देख लेते हैं क्लीन साइंस टेक्नोलॉजी के, देन इसके बाइंग लेवल को टेक्निकल चार्ट के माध्यम से देखेंगे। दिसंबर 2021 में एक करोड़ की सेल कंपनी ने करी थी, उसके बदले दिसंबर 2022 में 237 करोड़ की सेल करी है, तो वो काफी शानदार है। नेट जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो 46% के है। अब आप देखेंगे कि जो प्राइस टू सेल्स रेशियो काफी ज्यादा था, तो उसके पीछे का रीजन ये है कि ये भी है कि ये कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन काफी शानदार रखती है एंड 84 करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट किया है। जो पिछले पांच क्वार्टर के रिजल्ट आप देखेंगे तो हमेशा बढ़ता हुआ ही आपको इनका नेट प्रॉफिट नजर आएगा। तो ये एक अच्छी कंपनी की निशानी है। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो अठहत्तर परसेंट का स्टेक प्रमोटर के पास, अराउंड चार परसेंट का स्टेक एफआईआई के पास, डीआईआई के पास साढ़े चार परसेंट का स्टेक, बारह परसेंट का स्टेक पब्लिक के पास, उसमें से भी एचएनआई के पास अराउंड तीन पॉइंट सात परसेंट का स्टेक है। तो दस परसेंट से भी कम होल्डिंग जो है प्रमोटर्स के पास, पब्लिक के पास आपको देखने को मिलेगी। टेक्निकल चार्ट की बात करें तो आईपीओ के लिस्टिंग होने के बाद जो करंट लेवल है चौदह सौ इकतालीस के, चौदह सौ चालीस के आसपास के लेवल वो कंपनी ने छुए थे। उसके बाद अराउंड ट्वेंटी सेवन हंड्रेड तक का हाई स्टॉक ने दिखाया था। फिर से स्टॉक गिरता है, फोर्टीन हंड्रेड के लेवल दिखाता है दोबारा से चौदह सौ चालीस के आसपास के। देन फिर से एक तेजी आती है स्टॉक में एंड वापस से स्टॉक गिरता है, लेकिन जो ये लेवल है चौदह सौ चालीस के, ये काफी अच्छा सपोर्ट नजर आता है। दो बार इनसे नीचे भी गया है स्टॉक, लेकिन वापस इसी के आसपास ट्रेड करता हुआ आपको नजर आ रहा है। ये स्टॉक करंटली अपने 200 डेज मूविंग एवरेज से नीचे ट्रेड कर रहा है, जो कि इसमें करंटली एक बाइंग अपॉर्चुनिटी को दिखाता है। बाइंग स्ट्रेटेजी की बात करें तो इस स्टॉक को भी अपने लॉन्ग टर्म portfolio में शामिल करें एंड एसआईपी वे में आप बाय कर सकते हैं। करंट लेवल के आसपास अगर आप बाय करते हैं अगले दो तीन महीने या दो तीन क्वार्टर तक, तो काफी अच्छे बाइंग लेवल्स आपके, बाइंग एवरेजिंग आपकी हो सकती है। अब देखते हैं कि ये दोनों ही स्टॉक स्मॉल कैप कैटेगरी के स्टॉक है, तो आपको हो सकता है थोड़े रिस्की लग सकते हैं। तो इस वजह से इसी वीडियो में हमने एक लार्ज कैप कैटेगरी के स्पेशलिटी केमिकल स्टॉक को भी शामिल किया है, जिसका नाम है एसआरएफ लिमिटेड। लास्ट पांच साल में इस स्टॉक ने 513% के रिटर्न दिए हैं, यानी कि अपने इन्वेस्टर्स के पैसे को पिछले पांच साल में अराउंड सिक्स टाइम्स किया है। यहां भी आप देख सकते हैं कि आप जो शुरू के जो इसके ईयर्स थे वहां पे थोड़े कम रिटर्न आए थे, लेकिन जब ऐसे स्टॉक में जब मार्केट पार्टिसिपेंट एक्चुअल में ऐसी कंपनीज को फाइंड आउट करते हैं, साथ ही साथ F I I and D I I को स्टेक मिलता है। जैसे अगर aether इंडस्ट्री की बात करें तो सत्तासी परसेंट का स्टेक तो अभी प्रमोटर के पास ही पड़ा है। जब वो कंपनी को अपना जो स्टेक है पचहत्तर परसेंट करना होगा एंड जो ओपन मार्केट में जब कंपनी के अराउंड तेरह परसेंट स्टेक सेल होगा, तो वो F I I, major F I I अगर बाय करते हैं, डी I I bye करते हैं, वैसे केस में कंपनी के अंदर काफी अच्छी तेजी मिल सकती है। लेकिन वैल्यूएशन वो वाले उस टाइम वैल्यूएशन काफी हाई हो जाएंगे, इस वजह से ऐसे टाइम पे ही कंपनी को बाय किया जाता है। एसआरएफ की अगर बात करूं तो करंटली तीस के पीई पे अवेलेबल है, sixty seven thousand crore market cap की लार्ज कैप कंपनी है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 23% का है, सेल्स ग्रोथ बीस परसेंट की है, प्रॉफिट ग्रोथ तैंतालीस परसेंट का है। सारे ये आंकड़े काफी शानदार नजर आएंगे। डेट टू इक्विटी रेशियो भी कंफर्टेबल है जीरो पॉइंट फोर टू का, कंपनी के ऊपर ज्यादा डेट नहीं है। And price to sales ratio देखेंगे तो यहाँ पे भी काफी कंफर्टेबल आप हो सकते हैं, फोर पॉइंट सिक्स जीरो के प्राइस टू सेल्स रेशियो पे ये कंपनी आपको अवेलेबल है।
अब अगर इसके बाइंग लेवल की बात करें तो जो करंट लेवल है वो अपने रिसेंट हाई से अराउंड 20% के करेक्शन के साथ अवेलेबल है। साथ ही साथ स्टॉक अपने 200 डेज मूविंग एवरेज से नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, तो इस स्टॉक में एक करंटली काफी अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी नजर, नजर आती है। लेकिन अगर आप इस स्टॉक में ऊपर के लेवल पे भी फंसे हुए हैं तो कोई पैनिक करने वाली बात नहीं है। एसआरएफ ऐसा स्टॉक नहीं है कि जिसमें आप लॉस बुक करें। तो ये थे आज के तीन स्टॉक। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं एंड इसी टाइप के और वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.